तो चलिए बच्चों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। मुझसे बहुत बच्चों ने पूछा कि सर ये बताइए कि जो हमारी कॉपी है वो बोर्ड में जाके scan होंगी, कैसे चेक होंगी, बोर्ड किस तरीके से हमारे marks इवेल्युएट करेगा, है ना, ये सब के बारे में मुझसे बहुत सारी queries पूछी गई। तो उसी queries को लेकर बच्चों हम आज इस वीडियो को बना रहा हूँ मैं, इसी में ज़रा ये सारी क्वेरी क्लियर करता हूँ, समझिएगा। देखिए ये होती है OMR scanning machine, ठीक है। यहाँ इसमें OMR scan की जाती है, एक तरफ से OMR आपकी डाली जाती है, ये मशीन scan करेगी कि सारे correct ans लगे हैं और यहाँ से उसको आउटपुट देगी और marks फीड कर लेगी, correct ans बता देगी कि इतने correct ans हैं। हमें हर एक क्वेश्चन का आंसर पहले इसमें मैनुअली फीड करना पड़ता है या प्रोग्रामिंग के थ्रू बड़ी-बड़ी मशीन्स होती है उसमें प्रोग्रामिंग डाल दी जाती है कि इस क्वेश्चन का ये आंसर, उसके अकॉर्डिंग ये चेक करती हैं और correct ans बता देती हैं। अब बात करते हैं कि क्या CBSE आपके 10th या 12th की कॉपी इस मशीन के थ्रू चेक करेगी। तो बच्चों देखिए, इस चीज़ की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम है कि इस मशीन का यूज़ या इस तरीके की किसी भी मशीन का यूज़ किया जाएगा आपके OMR को चेक करने के लिए। उसका रीज़न क्या है बच्चों, क्योंकि कभी-कभी क्या, सपोज करिए 4 सर्कल्स है, बच्चा भर कर आया बी, लेकिन Box में लिख कर आया डी, ये मशीन तो कह देगी क्वेश्चन गलत, जबकि हमें पता है कि आंसर इसका करेक्ट है। तो CBSE जहाँ तक है ये, आ, ये scanning का तो यूज़ करेगी नहीं, ठीक है। अब क्या हो सकता है, स्कूल ने आपके, आ, जो correct answers हैं वो फीड किए होंगे। जैसे मान के चलो एक बच्चा है एक्स नेम का, जिसके स्कूल ने फीड करी है 50 में से 42 marks, सपोज करो 42 correct ans feed करें आउट ऑफ 50। तो अब CBSE क्या कर सकती है, अगर करेगी तो देखो बच्चों पूरे वर्ल्ड मतलब नेशन वाइड लेवल पर ये पेपर चल रहा है, है ना। इसके साथ साथ CBSE के स्कूल्स दूसरे कंट्रीज़ में भी होते हैं, वहाँ पर भी पेपर कंडक्ट कराया गया होगा, अगर कंडक्ट हो रहा होगा सबके साथ एक साथ तो। तो इसमें क्या है, अब CBSE हर एक बच्चे की कॉपी को इंडिविजुअली तो चेक करवा नहीं सकती कि किसके कितने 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 हो रहे होंगे। कुछ रैंडम सैम्पलिंग की जाएगी जिसमें से चेक किया जाएगा कि हाँ, कि इस बच्चे के जितने के, अ, स्कूल की तरफ से marks चढ़ाए गए हैं या जितने correct ans चढ़ाए गए हैं, क्या रैंडम में उसमें चेक कराने पर उतने ही आ रहे हैं। तो स्कूल वाइज उनके पास बंचेस अलग-अलग होंगे, तो हर स्कूल के बंडल्स निकाल लेंगे। अगर किसी के में कोई एरर निकलता है तो उस स्कूल वाली कॉपीज़ को थोड़ा सा स्ट्रिक्टली चेक कर लिया जाएगा। इस तरीके से CBSE answer copies को चेक कर सकती है, लेकिन हर एक कॉपी को या तो इस मशीन के थ्रू scan करे, ये पॉसिबल नहीं है। हर एक इंडिविजुअल कॉपी को चेक करे, ये भी पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं बच्चों उन बच्चों की जो अब पेपर दे रहे हैं, ठीक है, जिनके पेपर रह गए हैं। जैसे हिंदी का पेपर हुआ था आपका, आज पॉलिटिकल का हुआ था, कल बायो का पेपर है। तो इस तरीके से जो ये पेपर चल रहे हैं इनकी कॉपी कैसे चेक होंगी। इसके रिगार्डिंग बच्चों देखो, जिस तरीके से स्कूल सेंटर पे ऑब्जर्वर के सामने एवेलुएटर्स चेक कर रहे थे, सेम इसी तरीके से CBSE अब डायरेक्टली अपॉइंट करेगी, या हो सकता है स्कूल्स को ड्यूटी देगी बाद में जाकर कि वो बंचेस भेजेगी। वैसे भी पेपर बहुत कम बचे हैं और माइनर सब्जेक्ट पेपर्स हैं, मतलब इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती इन पेपर्स की। तो CBSE हो सकता है खुद से रिक्रूट करेगी या कुछ लोगों को अपॉइंट कर देगी कि वो लोग ये करेक्शन का काम करेंगे। लेकिन स्कैनिंग के थ्रू चेक कर पाना CBSE के लिए बहुत बड़ी टेढ़ी खीर है। वापस बच्चों ने बहुत गलतियां करी हैं समझाने के बाद भी CBSE ने प्रॉपर तरीके से आ, कोई भी रेस्ट मतलब इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए थे, शुरू से क्लियर इंस्ट्रक्शन नहीं थे। तो इन सब की वजह से अभी भी विंडो ओपन है कि लीनियंसी, ठीक है, marks को लेकर थोड़ी लीनियंसी बनी रहेगी। आप प्लीज़ ऐसा मत सोच लेना कि हर एक बच्चे को नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। ये सब डिपेंड करता है CBSE के ऊपर। बस मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि बच्चों, 10th वाले बच्चों खासतौर पर term_2 के लिए टूट पड़ो, term_2 की तैयारी कर दो, इतनी ज़बरदस्त तरीके से तैयारी रखना कि 40 आउट ऑफ 40 आने चाहिए मेजोरिटी स्टूडेंट्स के। CBSE को मजबूर होना पड़ेगा कि इस बच्चे के term_2 में 40 आउट ऑफ 40 हैं तो term_1 में इसके कम नंबर कैसे रह गए। हो सकता है कि बच्चा आ, समझ नहीं पाया तरीके को, हो सकता है CBSE के क्वेश्चन पेपर्स को नहीं समझ पाया। CBSE मजबूर हो जाए आपको marks देने के लिए, आपको ग्रेस marks देने के लिए, ग्रेस तो छोड़ो, अवार्ड marks देने के लिए, ठीक है ना। तो प्लीज़ term_2 की बहुत ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करिए। बच्चों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में, और मैं 10th class की सोशल साइंस की वीडियो शुरू करने वाला हूँ अपलोड करने के लिए। हम शुरू करेंगे नेशनलिज्म इन इंडिया से, उसकी मैं नोट्स तैयार कर रहा हूँ, बहुत ही जल्दी उसकी वीडियो अपलोड करूँगा। तो जो भी बच्चा पढ़ना चाहता है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में सिर्फ यस लिख दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगा कि आप लोगों का सपोर्ट मेरे साथ बना हुआ है।